आज का ये वीडियो उन सभी लोगों के लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाला है जो कहीं पर इंटरव्यू देने जा रहे हैं। दोस्तों, मेरे पास कई बार कमेंट आते हैं कि हमें ट्रांसफार्मर क्या होता है, यह कैसे काम करता है, इसका प्रिंसिपल, सब चीजें हमें कंप्लीट पता है, पर जब यही सवाल हमसे इंटरव्यू में पूछा जाता है तो हम इसका जवाब नहीं दे पाते। तो ट्रांसफार्मर से जुड़े सवालों के जवाब कैसे आप इंटरव्यू में देंगे, वही आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो बिना ज्यादा देरी करे वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। दोस्तों, वीडियो की स्टार्टिंग में हम उस सवाल पे बात करेंगे जो सभी इंटरव्यू के अंदर 100% पूछा जाता है। वो सवाल है what is a transformer, transformer क्या होता है। तो इसका जवाब काफी ज्यादा सिंपल है। आपको इंटरव्यू में बोलना है transformer is a static device, it can step up and step down voltage and current without changing frequency. अगर मैं आपको इस लाइन का हिंदी में भी मतलब बताऊं तो ट्रांसफार्मर जो होता है ना, एक स्टैटिक डिवाइस है। स्टैटिक डिवाइस का मतलब एक तरीके का स्थिर डिवाइस है। जैसे अगर आप आपकी मोटर की बात करते हो तो मोटर के अंदर क्या होता है, हमारा रोटर होता है जो कि घूमता है, हिलता है, लेकिन ट्रांसफार्मर के अंदर ऐसी कोई भी चीज नहीं होती। इसलिए बोलते हैं कि ट्रांसफार्मर एक स्थिर डिवाइस है, एक स्टैटिक डिवाइस है। इसके बाद सेकंड लाइन है it can step up and step down voltage and current without changing frequency. मतलब कि जो हमारा ये ट्रांसफार्मर होता है ना, ये क्या कर सकता है, तो ये कर सकता है हमारा जो वोल्टेज होता है और जो करंट होता है, उस वोल्टेज और करंट को यह हमारा कम या ज्यादा कर सकता है। मतलब कि अगर आप चाहो तो आप 11 केवी वोल्टेज मतलब 11000 वोल्टेज को 415 वोल्टेज भी बना सकते हो, आप चाहो तो 415 वोल्टेज को 11000 वोल्टेज भी बना सकते हो। मतलब कि अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार हम ट्रांसफार्मर से step up and step down voltage और करंट को करवा सकते हैं। इसके साथ साथ दोस्तों एक और लाइन आपको इंटरव्यू बतानी है, विथआउट चेंजिंग फ्रीक्वेंसी। ये लाइन आपको हमेशा ध्यान रखनी है। कई बार इंटरव्यू के अंदर आपसे एक और रिपीट क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि ट्रांसफार्मर जैसे 11 केवी को 415 वोल्टेज में बदल रहा है, मतलब step down कर रहा है वोल्टेज का, तो इसकी फ्रीक्वेंसी में कितना चेंज आएगा। तो आपको हमेशा एक बात ध्यान रखनी है कि ट्रांसफार्मर कभी भी फ्रीक्वेंसी में बदलाव नहीं करता। मतलब अगर इस साइड आपने 50 हर्ट्ज फ्रीक्वेंसी की सप्लाई जोड़ी है तो दूसरी साइड भी आपको 50 हर्ट्ज ही मिलेगी। ऐसा भी नहीं कि आपकी 0.5 हर्ट्ज भी फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगी। तो आपको ध्यान रखना है ट्रांसफार्मर कोई भी फ्रीक्वेंसी में बदलाव नहीं करता है, फ्रीक्वेंसी हमेशा एज it is रहती है। इसके बाद हमारा सेकंड सवाल आता है what is the working principle of a transformer. मतलब कि हमारा जो ट्रांसफार्मर होता है किस प्रिंसिपल पे काम करता है, किस सिद्धांत पे काम करता है। तो इसका जवाब सिंपल सा है, the transformer works on the principle of mutual induction. दोस्तों यहाँ पर मैंने दो चीज लिखी है, यहाँ पे आप देखोगे कि transformer works on principle of mutual induction और साथ में मैंने लिखा है electromagnetic induction. तो यहाँ पर मैं दो दो चीजें क्यों लिखी है, कई बार क्या होता है दोस्तों, लोग बाग गूगल पे सर्च करते हैं और उनको मिलता है कि ट्रांसफार्मर mutual induction पे काम करता है। कभी फिर वो वापस सर्च करते हैं, दूसरी साइट पे जाता है तो वो देखते हैं कि ट्रांसफार्मर electromagnetic induction पे काम करता है। तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमें इंटरव्यू में क्या बोलना है। तो मैं आपको बता दूं, इंटरव्यू के अंदर आप electromagnetic induction भी बोल सकते हो, mutual induction भी बोल सकते हो। वैसे जो electromagnetic induction जो प्रिंसिपल होता है ये हम ज्यादातर मोटर की वर्किंग में यूज करते हैं। मतलब अगर आपसे पूछा जाए कि आपकी मोटर किस प्रिंसिपल पे काम करती है, चाहे वो एसी मोटर हो या डीसी मोटर हो, वो किस प्रिंसिपल पे काम करती है, या फिर हमारा जो जनरेटर है, ये सभी हमारा जो काम करते हैं ये हमारा करते हैं electromagnetic induction पे। लेकिन जब हम स्पेसिफिक ट्रांसफार्मर की बात करते हैं कि ट्रांसफार्मर किस प्रिंसिपल पे काम करता है, तो वो करता है हमारा mutual induction पे। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आपको mutual induction याद नहीं आ रहा है तो आप electromagnetic induction भी अगर इंटरव्यू में बोल दोगे तो वो भी सही होगा, क्योंकि यह दोनों जो चीजें होती है mutual induction electromagnetic induction, ये आपस में लिंक है। इसके ऊपर हम कभी और सेपरेट बात करेंगे। अभी आपको बस ध्यान रखना है कि अगर आपसे पूछा जाए कि ट्रांसफार्मर किस प्रिंसिपल पे, किस सिद्धांत पे काम करता है, तो आपको बस सिंपल सी लाइन याद रखनी है कि ट्रांसफार्मर हमारा काम करता है mutual induction पर, जिसे हिंदी के अंदर अन्योन्य प्रेरण कहते हैं। ये सवाल का जवाब देने के बाद में आपसे रिपीट में इंटरव्यू में क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि आखिरकार mutual induction होता क्या है, ट्रांसफार्मर mutual induction में काम करता है तो ये है क्या, हमें थोड़ा सा बताओ। तो सिंपल सी लाइन आपको यहाँ पे बोलनी है, mutual induction is a process where a changing magnetic field in a coil of wire induce an electrical current in another nearby coil. दोस्तों अभी आपको ये लाइन थोड़ी सी डिफिकल्ट लगी होगी, लेकिन मैं आपको थोड़ा इसको प्रैक्टिकल तरीके से समझाता हूँ। यहाँ पे क्या लिखा है, mutual induction is a process, जहां पर क्या होता है, हमारी जो एक coil है, मान लीजिए कि आपके पास में एक, एक coil है, इस coil में हमारा करंट फ्लो हो रहा है, जिसकी वजह से हमारा क्या बन रहा है, एक चेंजिंग magnetic field बन रही है इस coil के पास में। तो इस coil के पास में हमारी यहाँ पे चेंजिंग magnetic field बन रही है। अब इस चेंजिंग magnetic field की मदद से हमारी जो इसके पास में एक और coil रखी हुई है, जो कि इसके पास में नियर बाय रखी हुई है, इस coil में भी हमारा जो इलेक्ट्रिकल करंट है वो हमारा इंड्यूस हो जाएगा। इस दूसरी coil में हमने कोई भी सप्लाई नहीं जोड़ रखी, फिर भी हमारी इस पहली coil के चेंजिंग magnetic field के कारण हमारी दूसरी coil में भी ऑटोमेटिक करंट फ्लो होने लग जाएगा। तो दोस्तों बस आप mutual induction का अगर इतना सा जवाब इंटरव्यू के अंदर बता दोगे, उन्हें एक्सप्लेन कर दोगे, तो आपका इंटरव्यू काफी अच्छा हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों ट्रांसफार्मर से रिलेटेड जो मुख्य तीन क्वेश्चन होते हैं वो मैंने आज आपके क्लियर कर दिए हैं। इस तरीके के वीडियोस अगर आप आगे देखना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, जिसके अंदर मैं आपको डायरेक्ट आंसर बताऊंगा जो कि आप इंटरव्यू के अंदर बता सकते हो। वैसे अगर आप ट्रांसफार्मर की वर्किंग समझना चाहते हो डिटेल में तो इसके ऊपर ऑलरेडी मैंने वीडियो बना रखा है, वह वीडियो आपको एंड स्क्रीन में मिल जाएगा। उम्मीद करता हूं आज का ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा प्लीज हमें एक लाइक करके जरूर बताइएगा। अगर आपके मन में इस वीडियो के प्रति इलेक्ट्रिकल जुड़े कोई सवाल रह गया तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल वीडियो अपने पसंद करते हैं, आज मैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।